आज हम चर्चा करेंगे नितिन सेथी बिजनस स्टैंडर्ड की रिपोर्टर हैं, बहुत इंवार्मेंट पे और एकॉलोजी पे बहुत सारे काम किये हुए हैं, कुमार संभव जो की लैंड कॉन्फिलिक्ट फोरम में हैं और बिजनस स्टैंडर्ड के साथ भी जुड़े उस पे करीब चार सो एकर एक हिसाब से बेनामी ओनर्शिप हो गया है इस वक्त पातंजली का, तो इससे आप क्या लगता है कि कानूनी प्राब्लिम रहा है या कुछ और इसमें मकसद है? में कहल से दो तीन पेच हैं इसमें, एक सुप्रीम कोर्ट ने 2011 या 12 में कहा था कि इस किसम की जमीने इनको गैर मुमकिन पहाड बोलते हैं हर्याना में, बैसिकली ऐसी जगाएं जो पहाडी हैं जहां पे खेती नहीं अलावड है, कुछ और कमर्शिल अक्टिविटी नहीं क तो 2011 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ऐसी जमीने जो हर्याना की हैं ये पंचायतों के पास जानी चाहिए, किसी और का हक नहीं है इन पे, और ये कॉमन्स की तरह रहनी चाहिए, ये 2011 में ओर्डर आया, उस समय पी रियल स्टेट का आसपास दबाव था, फरीदाबाद कोशिश कर रहे थे, तो गाउवालों ने बोला कि जमीन के लिए केस डाला कि ये सारी जमीने बहुत सालों से ऐसी गलती से बिक रही है, या फ्रॉड में बिक रही है, इनको वापस पंचायत में दिया जाए, पंचायत के तरफ से पहल कदबी था, सरकार के कहने पर ही, उस काफी बड़ा दो तेहाई से जादा गाउं का हिस्सा जो इस किसम की जमीन का है, उतने में जब तक केस चलता कोर्ट में पहुचा, लोकल कोर्ट में हलके खिषता रहा, तब अचानक पता चला कि जिनके अगे इनसे ने केस डाला था, कई हजार लोग थे तब तक बहुत लो तो नहीं जो नहीं है, इन सब से हमने हक ले लिया इन जमीनों का, अब हम मालिकाना हक रखते हैं और हम भी केस में घुझेंगे तीन हजार करीब ओनर्स ने पावरवेटादी से तूसरों को दे दिया और हम लोग जब पहुंचे एक तरीकी से कहानी के मोड पे तो देख हमने वो कागज देखे जो इन तीन चार लोगों ने डाले थे कि बोलते है कि हम खड़े आगे इन चार सूरों के भीः पे तो हमें तीन चार लोग अपने लिए नहीं खड़े थे एक किसी और के लिए खड़े थे और कागज टटोलते जब हम पहुंचे तो समझ आया है कि ये चार लोग एक तरीके से रियल इस्टेट डीलर्स थे जो पतंजली ग्रूप के लिए काम कर रहे थे तो फ्रंट थे और बहुत क आप पर कंपनी खरीद रहे थे कुछ उन्होंने अपनी नाम पर रखे में थी कुछ कंपनी के नाम पर ट्रांसफर हो गई थी पर यह सब पर यह नहीं हो रहा था तो करीब इस वक्त आपके चांद्बीन से 400 एकर जमीन ऐसा है जो कि पारतंजली ग्रूप के पास इस वक्त ह है इस पर बाद बाद चर्चा करेंगे कि इस 400 एकर का मकसद क्या है क्योंकि एक स्ट्रिटीजिक जगह पे तो है गुरगाउं फरीदबाद रोड पे जो आप हाईवे बनने वाली है एट लेड हाईवे आपने लिखा है बनने वाली है तो यह और दिल्ली और गुरगाउं फरिदबाद तीनों के बहुत करीब का जमीन है तो इसकी एक अलग एहमियत हो सकती है एक कॉमन से अगर प्राइवेट हो जाती है तो बताएंगे कि यह पावर अवेटर्नी वगारा का खेल क्या है तो वही जो नितिन बोल रहे थे कि वह 2011 का एक सुप्रीम कोड का ओर था व इसमें किसी का भी व्यक्तिगत मालिकाना हक नहीं होगा तो होता यह है कि जैसे गाओं का प्राइवेट लेंड मान लिजिए 100 एकर है और बाकी 300 एकर उसका तीन गुना कॉमन लेंड है तो हर व्यक्ति को उसी रेशियो में उसका एक नॉमिनल शेर हर व्यक्ति का उसमें होत तो उसको लोगों को ऐसा जब रियल स्टेट का बूम होता है तो उन्होंने बोला कि आपने खरीद लिये वही नॉमिनल शेर तो ऐसे डीलर्स जा जाके और उनको बोलके कि आपका कोई वहां पर शेर है आप हमें क्यों नहीं बेच देते तो किसी को पता नहीं है कि land किसका है और कहां है बस एक भविष्य में कि कभी ये प्राइवेटाइज हो जाएगा इस उम्मीद के साथ और उसका फिर हमको पूरा हिस्सा मिल जाएगा प्राइवेटाइज होने से इसका प्राइस भी बढ़ जाएगा तो बड़ा सस्ते वालों से खरीद लेते हैं गाओं वाले भी ये सोच के कि हमें तो पता ही नहीं है क्या है इतना मिल रहा है तो उसमें वो तो लुद्धावे में आ जाते हैं नॉमिनल शेयर को बेशने का प्रक्रिया शुरू हो गया लेकिन क्योंकि लौ में अलाव नहीं है उसका सेल और प्र फिर भी ये प्रक्रिया चालू रखने के लिए कि लेंड को ग्रैब करते रहें उन्होंने ये पार ओफ अटॉर्णी का जरिया बनाया जिसमें आप खरीद नहीं रहे हो फिर भी अपने सारे हक जो है उनके आप वो पार ओफ अटॉर्णी साइन करते हैं आप अलग अलग अ करते हैं और दिल्ली चोड़के कोई कलक circuits में हो रही है कोई नौइडा में हो रही है क्यूंकि आप हर्याना में यह नहीं कर सकते हो दिली में तो बैंडी है पार ओफ अटॉर्णी से करते हैं अनकि कोई चीज पार अटॉर्णी होता नहीं है और ठीकत तो यह है कि यह पावर के हाथ पे ट्रांसफर नहीं कर सकता है खास तोर से जब एक कॉमन लैंड है जिस पे आपका सिर्फ हिस्सा है पर आपका मालिकाना नहीं और उसमें पावर ओफटर्णी में वह लेंग्वेज भी बड़ा क्लियर होता है कि मेरी तरफ से आप इसकी सारा कमर्शिल ट्रां जेंड है और वगष उसमें लोग भी है तो पावर ओटर्नी से लोग बेचा के ना करिछ दो कर दो यसाइन कर दोगकर्वेशन लेकि बड़ज ले घान से कि पावर ओटर्णी जब लेंगे तो इस्क्रवें कुमार शार्मा जिन का नाम धने काहनी में लिया है तो वो पाव पिछले साल तक 16-17 तक कम से कम पतांजली ग्रूप की थी फिर वो पतांजली ग्रूप से बेच के आचारे बालकृष्णन की हो गई फिर वहां से देखा कि company में कुछ काम नहीं हो रहा है जीरो रेविड्यू कंपनिया है और लेकिन उसके थरूप cash transactions हो रहे हैं money transactions हो रहे हैं advances लिये जा रहे हैं और बहुत सारे transactions जो है जमीनों के लिए हो रहे हैं और टटोलते टटोलते हमने देखा कि फिर कोट का नाम भी आने लग गया कि अच्छा कोट में ही जमीने खरीदे जारी है जो गाउं है उसी गाउं में जमीने खरीदी जारी हैं एडवांस दिये जारी हैं तो वहां से जब हमने शुरू किया तो कुछ नाम वहां मिले फिर हम और महीना भर लगा लेकिन और दस बारां कंपनी हमने पटंगली ग्रूप की जो जीरो रेविन्यू कंपनी हैं एक एक करके उसको थोड़ा उधेरना शुरू किया तो इतना बड़ा निक जब कागस देखे हम दोनों ने तब लगा कि हाँ यह तो सच में मतलब जितनी कंपनी हम खोल पाए एक महीने में सब में कुछ दिख रहा था तो मुम्किन है कि हमने सारी कंपनी अभी जानते भी नहीं अगर समभ आइटिंग कर रहे थे जब रिसर्च तो देखा कि ओड़र कोशिश से 400 एकड़ तक पहुंच पाया है अब तो इसका दायरा और बड़ा हो सकता और एक गाउं की बात कर रहे हैं आप कोट और बाकी जगह पे हो सकता हमने जब कंपनीयों के रिकॉर्ड देख रहे तो और गाउं के नाम आए हैं गुर्गाओं के नाम आए हैं वहां क्या हो रहा है हम नहीं बोल सकते लेकिन हाँ इतना साफ था कि पतंजली गुरूप जमीनों में इंवेस्मेंट कर रहा है इसके सब्ड़े पैमाने इसका और एक आपका हिस्सा है आपका इंवेस्टिगेशन का कॉंसॉलिडेशन की बात शुरू ही है और इस कॉंसॉल सब्सक्राइब कर नभी हो सब्सक्राइब हो सकते हैं तो बड़े पैमाने पे जमीन वहां पे शहर के बहुत नस्दीक यह वहां पर मिलेगा जिसको आप रियल एस्टेट रिसॉर्ट बनाना बेचना रिसिदेंशल पर पस इसके लिए किसी भी चीज के लिए इस्तबाल कर स रहे थी यह जमीने जो हैं गैर मुमकिन पहाड या शामलाद जमीन कॉमन्स है इन में जो गाउवाले हैं उनके एक नॉमिनल हक होता है आपको पता ही नी की प्लॉट कहां पे है वो नहीं बेच टाला अब यह इन कंपनियों के पास है जब कंसॉलिडेशन होगा कंसॉलिडे से फाइदा यह होगा कि जो सडक है ही नहीं महां तक आने की सरकार वो सडक भी काट के आपको दे देगी पाहड के थुरू क्या यह आप सडक से यहां तक पहुंचेगा तो इंवेस्मेंट की कॉस्ट पर जाती है आपके अच्छी जमीन अच्छी लगती है क्योंकि आप चा ही तरह करा सकते हैं रिजॉर्ट बनाने तो रिजॉर्ट बना सकते हैं और जैसे गाहँ वाले और कई जो केस वहां पर एक्सपर्ट है वह भी बोल रहे थे कि ज्यादा पारफुल फोर्स होती हैं कंसॉलेडेशन में तो ऐसा मुम्किन करवा पाती है कि उनके पारसल हमेशा हाइवे के आस-पास ही हो यह अच्छी जगाहों पे मिले पानी पानी हो पर इक अलग इस पर यह बात आ दिये कि लैंड यूस अरावली में वैसे इस तरह करने का कोई संभावना है क्या कानून तर तोर पे आप क्योंकि इस विशह पर आप काम किया है कानून तोर पे इस व बहुत सारे लीगल प्रोटेक्शन को पॉलिसी को काफी वेग रखा गया है भी तक तो एक तो एक तो एक तो सुप्रीम कोट का उनी सचानवे का एक एक और है कि जहां पर लीगली फॉरेस्ट आपके कागजों में लीगल उसको डिफाइन नहीं किया गया है लेकिन फिर भी वो अगर डिक्शनरी मीनिंग के हिसाब से फॉरेस्ट है तो उसमें मुसली हिली फॉरेस्ट और वेजिटेशन ग्रीन वेजिटेशन अराबली के हैं उन सब को राजे सरकारों को लीगल फॉरेस्ट के रूप में आइडेंटिफाई करना है एक और है सुप्रीम कोट का इस अभी तक प्रक्रिया सब चल रही है और इस पर डिली डिलेइंग हो रही है तो हर्याना ने अभी तक नहीं किया है अगर वो प्रोसेस किया जाता तो ये सब लीगल फॉरेस्ट हो जाते फिर उसमें कोई भी आप प्रक्रिया नहीं कर सकते हो दूसरा तो यह उन्होंने नही किया भी तक दूसरा एक पर अभी भी इसको अगर किया जाए तो फॉरेस्ट डिक्लियर होना है होना है हाँ तो यह मतलब हम लोग ने अब देखा और काफी साफ दिखता है कि इस पर बड़े-बड़े आपके जंगल डिक्लियर हो जाएंगे वहां पर कमर्शियल अक्टिविटी ऐसे अपने आप नहीं आप कर पाएंगे फिर फॉरेस्ट कॉंजरवेशन अक्ट लगेगा उसमें सुप्रीम कोट का एक सुपर विजन रहता है एक कमिटी है तो देखती है तो एक यह हैं दो ऐसी क अब नोटिफिकेशन है पुराना की अरावली एरिया प्रोटेक्ट हो तो अरावली बचाईए तो हर्याना सरकान लेकिन आपका नोटिफिकेशन गुरगाओं के लिए तो फरीदाबाद में लगाएंगे नहीं तो एक तरीके से बोल दिया के फरीदाबाद में हमाने पास अरावली है ही नहीं अब उसी पे मुहीम चल रही है अगर अरावली है भी तो कलम के कागस पे हमने उसको पह सकते नहीं है हमने डिलीट कर दिया है तो अब आप जब है ही नहीं तो बचाएं क्या और एक और अभी भी मतलब हाल ही में एक बहुत ही इंट्रस्टिंग इन्होंने सरकार ने एक और कदम उठाय था एक पंजाब लैंड प्रशर्वेशन एक्ट है हर्याना का बहुत पुराना है उसमें यह है कि बहुत सारे जो अरावली के सेंसिटेव एरियाज है उनको इसके अंदर प्रोटेक्शन दिया गया है कि आप उसमें कुछ नहीं कर सकते फिर सुप्रीम कोड के एक और के बाद वह सारे लीगली फॉरेस्ट हैं उसके अंदर तो अभी इन्होंने जैन्वरी में एक लाने की कोशिश करी थी अर्याना सरकार ने और असेम्बली में पास भी कर दिया था कि जहां जहां पर भी डिवेलपमेंट प्लान हमारे आ रहे हैं उसमें ये पील पीए पंजाब लेंड प्रेजरबेशन एक नहीं लगेगा तो वहां वहां जो जो अरावली है वो सब इस से उसका प्रोटेक्शन हट जाएगा और ये कोट में जितना भी अच्छा-खासा लेंड है जो कॉमन लेंड है जो पील पी के अंदर आता है उस से ये प्रोटेक्शन हट जाता और उसमें परमीशन सारी मिल आती दो दिन बात सुप्रीम कोट ने हला कि सूमोटो लेके उसक कि इस तरह की इन्वार्मेंटल प्रोटेक्शन जितने हैं उसको कमजोर करने में लगे हैं इस वक्त यह भी कह रहे हैं कि हाइवेज अगर बनेंगे तो उनका कोई ग्रीड जो ट्राइबूनल वगारा जो क्लियारिंस वगारा लेना यह बाद भी ली जाएगे पहले सारथ बन पिछले रजीम को खत्म पिछले टैनियोर को खत्म होने से पहली कई दाव खेल लिये थे एक तरीके से मानते वे कि इस दूसर टैनियोर राएगा तो उसको पूरा कर देंगे तो उसमें इन्होंने चार या तीन चीजें बदलने की प्रयास किया एक इन्वार्मेंट क्लियर फोरेस्ट राइट्स आक्ट के डियूशन लेके आ गए हैं हम सुनते हैं अभी तक पक्का नहीं है पर सुनते हैं कि वाइड लाइप प्रोटेक्शन आक्ट जो था उसके भी अमेंडमेंटमेंट ला रहे हैं तो एक आपका कहना सही है कि ओवरॉल एक रजीम है जो इस ऑफ दूइंग बिजनस के नाम पर आप एंवार्मेंटल इंटेग्रिटी थोड़ी सी और कमजोर कर रहे हैं ऐसा मैं नहीं कह रहा कि जो अभी हमारे पास लॉज थे बहुत अच्छे थे ना वो बिजनस को फाइदा पुचाते थे ना वो एंवार्मेंट को रेंट सीकिंग के ब लग तो नहीं रहा कि खेती इस पर करके अपने लिए दवाई बनाने के लिए ये सब फ्लॉट्स खरीद रहे हैं तो इनका क्योंकि उसके लिए 400 एकर खरीदे के ज़ुरत नहीं पड़ता वो तो अब कॉंट्रेक्ट फार्मिंग से ही करा सकते हो तो ये मालिकाना अगर ले कर चुके हैं हम लोग की निगाह नहीं पड़ी या हमने इनकी पड़ी उन्होंने जादा बोला नहीं इस पारे में पर जब हम ये टटोलने लगे सरफ एक कोर्ट का केस तो हम दोनों ने देखा जब कंपनी के रिकॉर्ड जेख रहे थे लोगों से बात कर रहे थे कि ऐसा का बाकी और कई जगाहों पर पटांजली कर चुका है तो देरादून के आसपर्स की जमीन है काली मुझे किसी ने बता है असाम में भी ऐसी जमीने पकड़ ली गई है सरकारी जमीन दे रही है सस्ते में तो मेरे कहल से पटांजली ग्रूप बहुत डाइवर्सिफाइग कर यह स्नाओरर नहीं देंगता स् rise such a well with organic food फूरी कौने का दिष्टा क्योंकि और गानिक फूद ऐसी जगहां पर आप नहीं यह पानी नहीं मिल रहां बंजर पहाड में तो नहीं करें गे यह ड्राइब पहाड में नहीं करेंगे जमीन यह ऐसी हैं जो फ्रिलरी रेल स्टेट के लिए आप देख रहे हैं बिलकुल तो मेरे क्याल से डाइवर्सिफिकेशन पतंजली ग्रूप का है और कहा उसका वेब और कहां कहां क्या क्या इंटरस्स है अगर आप उनकी में बैलन कि देखना शुरू करें तो आप पाते हैं कि बहुत चीजों में हाथ डाल चुके हैं वो सिक्यूरिटी एजनसी भी चलाना चाहते हैं वो जीन्स भी बेचने का कोशिच कर रहे हैं असली पैसा कहां से आता है कैसे आता है इसकी स्कूरूटनी अभी भी नहीं हुई है और जो जो ट्रस्ट पेस सिस्टम से उनके रिकॉर्ड्स की स्कूरूटनी और भी कम होती है तो किस तरह तो आक्षी ग्रूप जाना चाहरा है और क्या कर रहा है उनका पैसा कहां से कैसे जाता है मेरे ख्याल से हमने सरफ एक टिप देखा है सरकार कर सकती है असली में पत्रकार अरे तिन कुमार की अर Iya वे उनके लिए ख्यार्ट यही एक आप इस तरह की इन्वेस्टिकेशंस करते रहे हैं और हमारे धर्शकों को बताएं कि आप क्या कर रहे हो और उसकी जाल कित्ती दूर है पत्तन पातैंजली द्वेस्टिकैशन की लिए आपको धन्यबाद्स यही इतना ही देखते रहिएगा द्यूस क्लिक